Redmi Note 5 Pro के लिए DerpFest का लेटेस्ट अपडेट आ गया है और ये बेस्ड है android 12L पे। तो देखते हैं हमें यहाँ पे क्या कुछ न्यू मिल जाता है। पिछला एक महीने पहले अपडेट आया था, हालांकि इसके काफ़ी फास्ट अपडेट आ रहे थे, लेकिन इस बार जो है काफ़ी लेट आया अगर देखें पहले के हिसाब से तो। तो यहाँ पे android 12L पे बेस्ड है ऑफिशियल अपडेट जैसे कि हमें देखने को मिलता है। तो पिछले अपडेट के मुकाबले जो भी चेंजेस हुए उनके बारे में बताऊंगा, Performance डाउन हुई कि नहीं हुई उसके बारे में बताऊंगा। तो वीडियो में लास्ट तक आप बनी रहेगा और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो DerpFest का प्लेटफॉर्म वर्जन यानी कि एंड्रॉयड वर्जन 12L देखने को यहाँ पे मिल जाता है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। एंड जो बिल्ड है ये आया है 10 अप्रैल को, 10 अप्रैल 2022 को। और जो कर्नल है हमारा जो सिक्योरिटी पैच है अप्रैल कब मिल जाता है, उस टाइम पे फरवरी का था। बाकी कर्नल इस बार मिनिमल का ऐड किया गया है, पहले एक्सटेंडेड का साथ नाम चाइनीज़ टाइप में मिलता पर इस बार मिनिमल का ऐड किया गया है। और सेलेनेक्स स्टेटस इन्फोर्सिंग मिल जाता है। एंड नेटवर्क एंड इंटरनेट में जाओगे तो कॉल एंड एसएमएस का ये न्यू सेक्शन ऐड कर दिया गया, जिसमें आप यहाँ से अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो। बाकी वाईफाई कॉलिंग का भी यहाँ पे दिया गया ये वाला ऑप्शन, हालांकि मिलता था सिम वाले में भी, लेकिन ये अभी काम नहीं करता, तो इसे ऑफ ही रखना तो ज़्यादा बेटर रहेगा। एंड हॉटस्पॉट हमारा यहाँ पे जो है पहले की तरह वर्किंग रहेगा। कनेक्टेड डिवाइस के अंदर भी सब कुछ पहले की तरह परफेक्ट है, यहाँ कोई दिक्कत नहीं मिलती है, वर्किंग मिल जाएगा। और ऐप्स में जाओगे तो यहाँ पे अब क्या हुआ कि इसका डिफ़ॉल्ट यानी कि जो इसका लॉन्चर है अब सेक्शन देखने को मिल जाता है। पहले पूरी सेटिंग्स बाहर ही डायरेक्ट मिल जाते थे अंदर जाते ही, लेकिन अभी जो है आइकन्स का अलग सेक्शन बन चुका है और होम स्क्रीन का भी अलग से बन चुका है। हालांकि कुछ कुछ ऑप्शंस इसमें आपको रिमूव भी देखने को मिलेंगे, यानी कि यहाँ पे अब नहीं मिलते हैं और रिमूव हो चुके हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे अभी काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। हिडन ऐप्स भी इसी के अंदर दिया गया और ये अबाउट सेक्शन भी ये देखने को इस तरीके से मिल जाता है। और बाहर में तो फिर आपका डर्फ स्पेस जैसे कि पहले था ये पूरा आपको सेम मिल जाएगा, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं हुई है। और असिस्टेंट ओके गूगल यानी कि बिल्कुल वर्किंग पहले की तरह रहता है, तो यहाँ पे भी कोई चेंज नहीं है। और डर्फ स्पेस की अगर हम बात करें तो इसके जो है यहाँ पे जो कस्टमाइजेशन है तो आपके बैटरी वाले सेक्शन में तो कोई चेंज नहीं मिलता है, लेकिन अगर आप यहाँ पे नीचे आते हो जैसे कि स्टेटस बार आइटम हो गया, ट्रैफिक इंडिकेटर, इन सभी में भी आपको कुछ चेंज नहीं मिलेगा। बस यहाँ पे आपका मिसलेनियस में एक चेंज हुआ है कि यहाँ पे आप पॉपअप अप सेटिंग्स वापस देखने को मिल रही है, जो कि पिछले वाले में स्लाइड करके चेंज हो रहा था, तो ये वापस से पॉपअप वाला ही सेटिंग्स ऐड कर दिया गया था। एक एक चेंज यहाँ पे मिलता है। यानी अगर आप जाते हो क्यूएस पैनल में तो नोटिफिकेशन के अंदर किल ऐप बटन का ऑप्शन आप न्यू देखने को मिल जाएगा, साथ साथ फोर्स एक्सपेंड नोटिफिकेशन ये भी आपको न्यू मिल जाएगा। तो ये दो ऑप्शन न्यू है। और नीचे आओगे तो एक ऑप्शन और है नोटिफिकेशन वाइब्रेशन का, तो ये भी ऑप्शन इसके अंदर अब न्यू ऐड कर दिया गया है। तो ये एक चेंज हुआ है। और थोड़ा नीचे आओगे तो रीटीकर भी ऐड कर दिया है, जिससे आपका नोटिफिकेशन रीडिज़ाइन और काफ़ी स्लिम देखने को मिलेगा। तो ये रीटीकर भी इसके अंदर अब ऐड कर दिया गया। बाकी तो फिर यहाँ पे नीचे आपके सारे ऑप्शंस पहले वाले हैं। क्विक सेटिंग्स के अंदर भी कुछ चेंजेस हुई हैं, जैसे कि म्यूजिक टाइल, ट्रैक टाइल्स यहाँ पे जो दिया गया है, ये एक ऑप्शन अब आपको न्यू मिल जाता है म्यूजिक टाइल के लिए, तो ये मिल जाएगा यहाँ पे न्यू। और फिर नीचे आते हैं तो यहाँ पे हालांकि आपका एक ऑप्शन और चेंज है कि यहाँ पे ब्राइटनेस लाइट का सेक्शन दे दिया गया है। अब इसके अंदर जो पहले काफ़ी सारे ऑप्शन होते थे बाहर में ही हुआ करते थे, तो अब सिर्फ एक ऑप्शन है। बाय डिफॉल्ट अब आपका यहाँ पे आइकन जो है इनेबल रहता है आपका ब्राइटनेस का, जो कि पहले डिसेबल आप कर सकते थे ऑप्शन था, अब नहीं है।
और बाकी फिर यहाँ पे कुछ चेंज नहीं मिलता नीचे में। तो हम चलते हैं इसके लॉक स्क्रीन के अंदर में। तो लॉक स्क्रीन के अंदर लॉक स्क्रीन यूआई की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको कुछ चेंजेस मिलती है, जैसे कि फिंगरप्रिंट वैक एंड अनलॉक मिल जाता है। तो इसको इनेबल रखना, डिसेबल रखोगे तो आप इस ऑफ स्क्रीन ऑफ पे फिंगरप्रिंट काम नहीं करेगा, तो इनेबल कर लेना। बाकी हाइड स्टेटस बार ये न्यू मिल जाता है और डिसेबल वॉलपेपर जूम मिल जाता है। अगर आप जैसे कि किसी आइकन पे होम स्क्रीन पे टैप करते हो तो वॉलपेपर हल्का सा जूम होता है, उस इफेक्ट को आप ऑफ कर सकते हो। तो ये न्यू ऐड हुआ है। और यहीं पे फोर्स स्मॉल क्लॉक का भी ऑप्शन था, जिससे आप लॉक स्क्रीन क्लॉक को छोटी या बड़ी कर सकते हो। तो अब नीचे ऐड कर दिया गया है अलग सेक्शन में, यहाँ पे डबल लाइन क्लॉक के नाम से, क्योंकि अब Android 12L के एल से जो है इस तरीके से नाम से मिलता है डबल लाइन क्लॉक, जिससे कि आप स्क्रीन लॉक स्क्रीन क्लॉक को छोटी बड़ी कर पाओगे। और टेम्परेचर वाला ये ऑप्शन भी न्यू ऐड किया गया, अब लॉक स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा। और AOD का जो आइकन दिया गया लॉक स्क्रीन के लिए, ये भी आपको अब न्यू देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ चेंजेस हैं जो कि लॉक स्क्रीन यूआई में आपको मिलने वाला है। हालांकि एम्बिएंट डिस्प्ले वाला ये जो सेक्शन है पूरा ये आपको सेम मिलेगा। एंड बैटरी की सेटिंग भी जो सिस्टम के अंदर मिलती है तो ये भी आपको सेम मिलेगी। कस्टमाइजेशन भी वैसे सेम ही है पूरी तरीके से। तो यहाँ पे भी कोई चेंजेस हमें नहीं मिलता है। प्रीव्यू आपको सभी के पहले से ही मिलते थे, तो यहाँ पे भी ऐसा कुछ चेंजेस देखने को फिलहाल तो नहीं मिलता है। तो यहाँ पे आपका आइकन सेव हो या बाकी के ऑप्शन हो, सभी आपको पहले की तरह मिल जाएंगे। पल्स भी पहले की तरह रहेगा। नेविगेशन बार अगर आप यूज़ करते हो तो नेविगेशन बार स्टाइल चेंज कर पाओगे, जो कि कुछ अपडेट पहले ही आपको बताया था। एंड जनरल सेटिंग्स में यहाँ पे आपको एक ही चेंज देखने को मिल जाता है, launch music app on headset connection, यानी कि आप इसे इनेबल रखोगे तो आप अपने ईयरफोन को लगाओगे तो आपका म्यूजिक ऐप लॉन्च हो जाएगा, डायरेक्ट प्ले हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको इस तरीके से काम करेगा। बाकी तो फिर आपका सेम है, यहाँ पे बस एक ही चेंज आपको मिल जाता है। एंड बैक करके चलते हैं, नोटिफिकेशन तो इसे सेम ही है। बाकी बैटरी की अगर बात करें तो ऊपर आपको टॉप पे पहले एक रीसेट का ऑप्शन रहता था, जिसे आप अपनी बैटरी यूजर्स को रीसेट कर पाते थे। अब यहाँ पे दे दिया गया है, हालांकि अभी दिख नहीं रहा है, तो इसके लिए आप यहाँ पे पिक्सल जो बैटरी ग्राफ दिया गया इसको ऑफ करना पड़ेगा, क्योंकि इसके रीसेट आप जब करोगे तो पिक्सल ग्राफ आपका क्लियर नहीं होता, तो इसे ऑफ करना पड़ेगा, तो नॉर्मल वाले ग्राफ पे क्लियर होगा, जो कि पिछली वीडियो में बता रखा हूँ डिटेल्स में इस चीज़ के बारे में। यानी यहाँ पे बैटरी चार्जिंग वार्निंग का ये ऑप्शन न्यू ऐड कर दिया गया, तो एक यहाँ पे आपको न्यू फीचर देखने को मिलता है इसके अंदर में। और फिर बैटरी सेवर पहले से था, अडेप्टिव बैटरी भी पहले से था, तो यहाँ पे ये दोनों ऑप्शन आपको पहले से मिल जाएंगे। लेकिन ब्लॉक सेंसर का ये ऑप्शन न्यू मिल जाता है, जिसमें आप सेंसर को ब्लॉक कर सकते हो, तो ये एक ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। फिर आइडल मैनेजर, बैटरी टेम्परेचर पहले से था। बैटरी पिकअप की बात करें, टू आवर फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद इस बार हमें सेवेंटी सेवन परसेंट बैटरी मिली है, जबकि पिछले में सेवेंटी नाइन थी, यानी कि सिमिलर आसपास बैटरी थोड़ी मिल जाती है। यानी अगर हम चलते हैं साउंड में, तो साउंड के अंदर भी कुछ चेंजेस हुई हैं, जैसे कि यहाँ पे आपका जो स्मार्ट पाउस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है इसके अंदर में। ये एडिप्टिव प्लेबैक है, जो कि पहले सिस्टम के अंदर जेस्चर की के अंदर था, तो यहाँ पे मूव कर दिया गया, बस नेम भी अब चेंज कर दिया गया, स्मार्ट पाउस हो चुका है। और फिर नीचे आते हो तो यहाँ पे आपका जो मीडिया है, हालांकि लेआउट आपको लेटेस्ट मिल जाता है, लेकिन Android 12L होने के बाद भी जो एनिमेशन है वो आपको अभी लेटेस्ट वाला देखने को नहीं मिलता। आप देख सकते हैं यहाँ पे डायरेक्ट ये आ जा रहा है, लेकिन एनिमेशन कोई नहीं। हालांकि ड्रैग करने पे इस पर लैग थोड़ा बहुत मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे जो है एनिमेशन वाले देखने को नहीं मिलते, जो आपको अभी फिलहाल एंड्रॉइड एल के बाकी रोम्स में देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे नहीं है वो एनिमेशन। और फिर नीचे यहाँ पे वाइब्रेट फॉर कॉल था इसके वॉल्यूम पैनल के टाइम आउट के नीचे, तो यहाँ पे अब वाइब्रेशन एंड हैप्टिक ऐड कर दिया गया। इंटेंस वाइब्रेशन ये भी एक ऑप्शन यहाँ पे था, तो उसी दोनों को कंबाइन एक ही कर दिया यहाँ पे, जिसमें आप देखोगे तो वाइब्रेट फॉर कॉल भी इसके अंदर है और बाकी के आपके वाइब्रेशन के भी सेक्शन इसी के अंदर अब ऐड कर दिए गए हैं। तो ये एक चेंज हुआ। बाकी आपका चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रेशन अब मिल जाता है, पहले सिर्फ चार्जिंग साउंड था, लेकिन अब एंड वाइब्रेशन भी अब इसके अंदर ऐड कर दिया गया, तो दोनों साथ में ऑन ऑफ कर पाओगे। यहीं पर नीचे टच वाइब्रेशन भी था, जो कि अब वाइब्रेशन एंड हैप्टिक के अंदर ही मिल जाता है साथ में। बाकी फिर नीचे आपके सब कुछ सेम है, पर वॉल्यूम कंट्रोल हो या एम आई साउंड इनहेंसर, सब कुछ पहले जैसा है। डिस्प्ले के अंदर यहाँ पे लॉक स्क्रीन में आपको कोई चेंज नहीं मिलेगा, लॉक स्क्रीन पूरी तरीके से पहले जैसा ही देखने को मिल जाती है, तो यहाँ कुछ चेंज नहीं है। लेकिन नीचे आओगे तो यहाँ पे नाइट लाइट के नीचे पहले कलर का ऑप्शन नहीं मिलता था, लेकिन अब ऐड कर दिया गया तो कलर भी आप एडजस्ट कर पाओगे यहाँ पे। हालांकि कंट्रोल करने के लिए नहीं गया, बस ऑप्शन है। एंड यहाँ पे आपका जो रिफ्रेश रेट है इसका भी सिर्फ ऑप्शन ही मिलता था, रिफ्रेश रेट का सेक्शन था, लेकिन ये गायब था पहले, अब आ गया है। और बाकी के नीचे ऑप्शन सब सेम रहेंगे। वॉलपेपर एंड स्टाइल वैसे सेम ही मिल जाता है, यहाँ पे कोई चेंज नहीं, लेकिन जो वॉलपेपर मैं यूज़ करूँ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और इसका डिफॉल्ट वॉलपेपर वही पहले वाले रहेगा। और यहाँ से वॉलपेपर सेट नहीं होगा तो क्या करना है कि इसका जो गूगल फोटो ऐप है ये इंस्टॉल कर लेना, क्योंकि इसके अंदर जो है प्री इंस्टॉल इस बार देखने को नहीं मिलता गूगल फोटो ऐप, तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना, उसके बाद आराम से आप वॉलपेपर सेट भी कर पाओगे अदर आप अदर आप सेट करना चाहो तो। एंड फिर नीचे आते हैं सिक्योरिटी के अंदर, तो ये आपको पिछले अपडेट में ऐड हो गया था फिंगरप्रिंट एंड आपका जो फेस अनलॉक और ऐप लॉक है। सेटिंग्स आप देखोगे तो सेटिंग्स में आपका यहाँ पे सिमिलर सही है, बस यहाँ पे verify what's is your in apps जो देखने को मिलता है, ये एक थोड़ा सा नेम चेंज हुआ है, बाकी तो आपका यहाँ पे सिमिलर पहले जैसा एनिमेशन मिल जाता था। अगर आप ऑफ करना चाहो तो ऑफ ही कर लेना, ज़्यादा बेटर रहेगा। हालांकि काम तो अच्छे से कर रहा है और जो फेस अनलॉक है ये भी अच्छे से ही काम कर रहा है, तो यहाँ पे ऐसी कोई दिक्कत तो हमें फिलहाल नहीं मिली, ना ही कोई ज़्यादा डिले देखने को मिलता है। और जो ऐप लॉक है वो भी आपका पहले की तरह बिल्कुल प्रॉपर अच्छे से काम करता है, सपोर्टेड एप्लीकेशन भी जो पहले थे उस तरीके से आपको मिल जाते हैं। और ये रोम आपका जैसे कि बाय डिफॉल्ट ही नॉट इनक्रिप्टेड आता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बाय डिफॉल्ट ये नॉट इनक्रिप्टेड देखने को मिल जाता है। और फिर नीचे आपका यहाँ पे डिजिटल वेलबींग मिल जाएगा, जिसमें हालांकि कोई चेंज यहाँ पे भी आपको नहीं मिलती है, पूरी तरीके से आपका जो है अच्छे से काम कर और पहले की तरह बिल्कुल वर्किंग है। सिस्टम में जाते हैं तो यहाँ पे जेस्चर एंड की के अंदर अब क्या हुआ कि अब पहले जेस्चर एंड की दो ही सिर्फ सेक्शन थे, लेकिन अब इसके अंदर देखोगे तो काफ़ी सारे अलग अलग सेक्शन बन चुके हैं अब इसके अंदर में। और सभी सेटिंग्स में यहाँ पे ज़्यादा कुछ न्यू तो नहीं है, लेकिन हाँ इधर उधर थोड़ा सा मूव ज़रूर हो गया है कि अब इधर उधर थोड़े से आपको सेटिंग्स मूव देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले सिस्टम नेविगेशन की बात करें तो यहाँ पे अब आपको एक ऑप्शन न्यू मिल जाएगा, जो पिल मर्ज बटन जो दिया गया है एक ही ऑप्शन आपको मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो नीचे जो है मूवमेंट हो रही है पिल पे, तो ये एक यहाँ पे मिल जाता है। हालांकि पिल लेंथ और पिल रेडियस का जो ऑप्शन था ये पहले से था, बस यहाँ पे एक ही ऑप्शन न्यू देखने को मिलेगा, बाकी तो सब कुछ आपको पहले जैसा ही देखने को मिल जाता है यहाँ पे। तो सिर्फ एक चेंज आपको इसके सेंसिटिविटी सेटिंग्स के अंदर देखने को मिलती है। थ्री बटन नेविगेशन आपका पहले जैसे रहेगा, बाकी इसकी स्टाइल चेंज करने के लिए जैसे कि आपको कस्टमाइजेशन भी इसके मिल ही जाता है DerpFest के अंदर में नेविगेशन बार वहाँ से सेटिंग जो है।
बाकी स्वाइप टू स्क्रीनशॉट में भी कुछ चेंजेस हुई हैं, जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट कैप्चर करते हैं तो अब जो है पहले शेयर एडिट था, लेकिन अब डिलीट और लेंस भी देखने को मिल जाता है यहाँ पे, जो कि ये पहले नहीं मिलता था। तो ये चीज़ अब आप देखने को यहाँ पे मिलने वाला है, डिलीट और लेंस। लेंस के लिए हालांकि आपको गूगल ऐप, गूगल का जो लेंस है वो डाउनलोड करना पड़ेगा, तभी अच्छे से काम करेगा। फिलहाल यहाँ पे जो है अभी आपका दो ऑप्शन न्यू देखने को अब स्क्रीनशॉट में भी मिल जाते हैं। टैप स्लिप पहले से था और यहीं पे पहले एडिप्टिव प्लेबैक था, जो कि अभी साउंड के अंदर प्ले पाउच के नाम से मूव कर दिया गया, स्मार्ट पाउच के नाम से। और यहाँ पे कोई चेंज नहीं, जैसे कि आपको बताया, बस सेटिंग्स अप डाउन थोड़े से हुए हैं। बाकी अपडेटर आपका अभी भी फेल्ड पहले की तरह दिखा देता। तो यही चेंजेस थे जो कि सेटिंग्स में मिलती हैं। और यहाँ पे गूगल डिस्क पर हल्के फुल्के लैग्स के साथ अब देखने को यहाँ पे मिल रहा है। और स्टेटस बार ट्रैक करोगे तो इसके अंदर भी अब आपको थोड़े बहुत लैग्स मिल जाता है। और एक एनिमेशन आप देखोगे तो यहाँ पे बिल्कुल भी एनिमेशन नहीं मिल रहा है। अगर आप देखे होगे बाकी Android 12L या 12.1 में तो सभी में एनिमेशन मिलता है, बट इसका एनिमेशन बिल्कुल भी इसके अंदर नहीं मिलता। बस यहाँ पे ड्रैग करने वाला जो एनिमेशन है ये ज़रूर मिल जाता है, लेकिन किसी भी टाइल्स पे टैप करने पे एनिमेशन जो पॉप होता है वो वाला वो एनिमेशन नहीं मिलता इसके अंदर। और टाइल्स की अगर बात करें तो यहाँ पे क्यूआर कोड वाला जो टाइल है ये न्यू ऐड किया गया, इसका आप यूज़ कर पाओगे। लेकिन इसी जगह पे रीडिंग मोड का टाइल था वो रिमूव हो गया है। तो एक टाइल आया है और एक टाइल रिमूव हुआ है। बाकी अगर हम चले स्क्रीन रिकॉर्डिंग की तरफ तो यहाँ पे शॉर्ट टच का ऑप्शन रिमूव हो गया। बाकी यहाँ पे आप स्टॉप टाइमर भी अब देखने को मिल जाता है, ऐड किया गया इसके अंदर, जो कि थ्री सेकंड वाला जो टाइमर है वो हट जाएगा, डायरेक्ट स्टार्ट हो जाएगा आपका रिकॉर्डिंग। तो ये चेंजेस आपको यहाँ पे मिल जाती है। हालांकि लैगिंग जो है बढ़ चुकी है पिछले के अगर मुकाबले हम बताएं तो यहाँ पे लैग आपको अब स्टेटस बार में भी और बाकी जगह एनिमेशन में भी आप थोड़े बहुत आपको लैग मिल जाते हैं पिछले अपडेट के मुकाबले। और जो वॉल्यूम पैनल है अब यहाँ पे एक्सपेंड कर सकते हो, जो पहले नहीं होता था। और ऐप ओपनिंग में अगर हम देखें तो ऐप ओपनिंग के अंदर भी अब आपको थोड़े बहुत लैग्स मिल जाते हैं, यानी कि पिछला अपडेट थोड़ा सा बेटर था एनिमेशन के मामले में भी। Performance तो आगे आपको बताऊंगा ही, बैटरी ऑलरेडी बता ही चुका, लेकिन यहाँ पे एनिमेशन जैसे कि बताया उसके मामले में थोड़ा सा यहाँ पे आप जो है ये डाउन मिल रहा है। बाकी यहाँ पे आपका स्प्लिट स्क्रीन ये सब जो है अच्छे से काम कर रहा है, इनमें ऐसे कोई दिक्कत नहीं आती है। नीचे जो ऑप्शंस पहले थे वही आपको देखने को यहाँ पे अभी भी मिल जाते हैं। तो बात करें यहाँ पे कॉलिंग के बारे में, तो कॉलिंग के अंदर आपका वोल्टी काम करता है, वीडियो कॉल का बग रहेगा पहले की तरह, Bluetooth audio media and calling दोनों पे काम कर रहा है, वाईफाई कॉलिंग काम नहीं करेगा, ऑप्शन दिया गया बट वो काम नहीं करता। एंड यहाँ पे जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग अब ऐड कर दी गई है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग बोल रहा हूँ, जो कॉल रिकॉर्डिंग है तो ये काम करती है, बस वही अलर्ट कर देता है गूगल का जैसे कि है तो। एंड कैमरा गोई आपको मिल जाता है यहाँ पे, वहीं आप जी कैम इंस्टॉल कर लेना, जी कैम अच्छे से काम कर जाता है। तो यहाँ पे ऐसी कोई दिक्कत आपको फिलहाल इसके अंदर नहीं मिलेगी जी कैम को लेकर के। और एफएम भी बिल्कुल वर्किंग रहता है, जियो सावन भी बिल्कुल अच्छे से काम करे, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। और यहाँ पे गूगल फोटो की बात करें जैसे कि, तो ये आपको मैनुअली इंस्टॉल करना पड़ेगा, हालांकि यहाँ पे बताया तो गया है अनलिमिटेड स्टोरेज। तो ये आपका पहले भी काम करता है और अभी भी जो है ये वर्किंग आपको मिल जाएगा यहाँ पे। और अगर हम बात करें प्ले स्टोर की, तो प्ले स्टोर भी सर्टिफाइड है उसे, तो यहाँ पे भी दिक्कत नहीं, सेफ्टी नेट बाय डिफॉल्ट पास आता है, विदाउट रूट आप बैंकिंग ऐप यूज़ कर सकते हो। स्क्रीन पे होल्ड करे पे हालांकि रिसेंट वॉलपेपर तो देखने को नहीं मिलते अभी इसके अंदर, लेकिन जो क्लॉक है स्टाइल है ये सब आपके पहले वाले विजेट्स मिल जाएंगे, बिल्कुल लेटेस्ट हैं। एंटूड स्कोर one lakh fifty one thousand देखने को मिला है, पिछले में one lakh fifty three thousand था, जो कि सिमिलर मान सकते हो, ज़्यादा कुछ खास फर्क नहीं है। लेकिन सी पी यू थ्रोटलेट इस बार सिक्सटी फाइव परसेंट मिला है, जबकि पिछले में नाइन्टी वन परसेंट था, तो इस बार ये डाउन गया है। और जो इसका गीकबेंच स्कोर है हमें जो है सिंगल पे टू सेवन फाइव मिला है और मल्टी के अंदर वन वन फोर नाइन, जबकि पिछले पे टेस्ट नहीं किया था।
और अब बात करते हैं गेम गेम स्पेस के बारे में, जैसे कि इसका गेम स्पेस मिल जाता है इसके अंदर में, तो ये पूरा आपका सेम ही रहेगा, इसके अंदर कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। हालांकि अगर हम ग्राफिक की बात करें तो ग्राफिक भी आपको पहले की तरह ही मिल जाएगा, स्मूथ पे हाई, बैलेंस पे हाई और एचडी पे हाई तक। तो अब हम यहाँ पे बात करते हैं इसकी गेमिंग Performance में कोई फ़र्क पड़ा है कि नहीं पड़ा, तो मैं यहाँ पे स्मूथ एंड हाई पे खेलूँगा जैसे कि खेलता हूँ। लेकिन गेमिंग की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो गेमिंग ज़रूर आपकी डाउन है। टोटली अगर बात करें तो यहाँ पे थोड़ा बहुत आपको डाउन देखने को मिल जाता है पहले के मुकाबले। Android 12L जो है फर्स्ट बिल्ड है, अब इसके अंदर आपको जो है पिछला जो बिल्ड था उसके मुकाबले यहाँ पे डाउन मिलने वाला एनिमेशन लैग भी थोड़ा सा बढ़ा है इसके अंदर, और जो android 12L में जो एनिमेशन मिल रहा है बाकियों में इसके अंदर जैसे कि आप देखें नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी जो है यहाँ पे अब आपको लैग पिछले के मुकाबले देखने को मिलने वाला था। ये चीज़ आपका जो है यहाँ पे बढ़ा इसके अंदर लैग, गेमिंग Performance थोड़ी डाउन हो गई है। तो मेरे हिसाब से अगर आप यूज़ करो पिछला तो पिछले पे ही रहो, इस पे जो है आओगे तो आपको पिछले से तो कम ही Performance देखने को मिलेगी। और बैटरी बैकअप हालांकि सिमिलर से देखने को मिला, उसमें उतना कुछ ज़्यादा खास फ़र्क नहीं पड़ा है। फिर भी देखें तो हल्का फुल्का आपको ज़रूर कम मिलता है, लेकिन उतना भी कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ा है पिछले अपडेट के मुकाबले। लेकिन Performance और आपका जो एनिमेशन है उनके मामले में आपको ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। हाँ, लेटेस्ट फीचर ज़रूर ऐड हुए हैं, लेकिन Performance और एनिमेशन आपका डाउन हुआ है पिछले अपडेट के मुकाबले। तो बस यही था आज की इस वीडियो में, और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.